हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे fish recipe, बहुत ही टेस्टी चटपटी, बिल्कुल आसान तरीके से बनाएंगे, सभी को बहुत पसंद आएगी। चलिए शुरू करते हैं कैसे बनाना है। मैंने लिया है हाफ़ के जी fish. fish को धो के इसमें लगाएंगे सरसों का तेल और थोड़ा नमक। तेल नमक लगा के अच्छे से एक एक फ़िश में अच्छे से तेल नमक लगा लेंगे। तेल नमक लगाने से फ़िश टाइट रहती है, पकने के बाद टूटती नहीं है। फ़िश में तेल नमक अच्छे से लगा लिया है मैंने। दो मिनट के लिए रख देंगे। गैस पे कढ़ाई चढ़ाएंगे, तेल डालेंगे, तेल को अच्छे से गर्म करेंगे। हाफ टी स्पून डालेंगे मेथी, मेथी थोड़ा चटकने लगे। इसके बाद डालेंगे एक बड़ी साइज़ की प्याज मैंने ग्राइंड किया था, इसको डाल देंगे। एक छोटा बाउल लेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट डाल के अच्छे से भून लेंगे। वन टीस्पून हल्दी ऐड करेंगे, वन टीस्पून गरम मसाला, हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, टू टीस्पून धनिया पाउडर ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर, वन फोर ऐड करेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। मसाले को डाल के अच्छे से भून लेंगे मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए, जिससे मसाला जले ना और अच्छे से भुन जाए। नमक ऐड करेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग। अब अच्छे से भून लेंगे मसाले को। मसाला अच्छे से भुन जाए, तेल छूटने लगे, उसके बाद फ़िश ऐड कर देंगे मसाले में। हल्के हल्के हाथ से मसाला लगा लेंगे फ़िश में। गैस की फ्लेम को लो रखेंगे। अब हाफ नींबू का रस ऐड करेंगे फ़िश में। लो फ्लेम पे ढक्कन ढक के पाँच मिनट पकने देंगे फ़िश को। इससे फ़िश बहुत ही टेस्टी बनती है। पाँच मिनट हो गए हैं, फ़िश अच्छे से भुन गई है मसाले के साथ। हल्के हल्के हाथ से चला लेंगे। मसाला फ़िश में अच्छे से ऑब्जॉर्ब हो गया है। अब थोड़ा पानी डालेंगे, पानी डाल के चला लेंगे।
दस से पंद्रह मिनट लो फ्लेम पे ढक्कन ढक के पकाएंगे। पंद्रह मिनट हो गए हैं, फ़िश अच्छे से पक गई है। गैस को ऑफ़ कर देंगे। थोड़ी देर ढक्कन ढक के रख देंगे। उसके बाद धनिया पत्ती डालेंगे। फ़िश तैयार है। बहुत ही कम टाइम में आसान तरीके से बनाया है, टेस्टी बनी है, सभी को बहुत पसंद आएगी। अगर आपको फ़िश की रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, कमेंट्स और चैनल को सब्सक्राइब करेगा। इस तरीके से ट्राई कीजिए।